नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। खाना तो हर घर में बनता है और मज़ेदार भी बनाना चाहते हैं हम, तो ये एक मज़ेदार की ग्रेवी बनाएँ जिसमें आप कोई भी सब्ज़ी काट कर डाल देंगे ना, आपकी हर सब्ज़ी बहुत बढ़िया बनेगी, फिर चाहे आपकी नापसंद सब्ज़ी हो या पसंदीदा। तो ये जो ग्रेवी है ना, इसके लिए गैस को ऑन करके एक तवा रख देना है। तेल वगैरह कुछ नहीं डालना है, डायरेक्ट इसके अंदर आपको तीन चम्मच दही और चार से पाँच हरी मिर्ची को हाथों से तोड़कर डाल देना है, छः से सात काजू। और ये दही पानी देखो छोड़ना शुरू कर देगी। जैसे जैसे आप इसको पकाओगे तो ये पानी सूख जाए ना, तब तक इसे हमें तेज़ आंच पर ही पकाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल पानी अच्छे से सूख गया है। तो ये सारी चीज़ें ना हमें मिक्सर जार के अंदर डाल देनी है और इसे ढककर हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से पीस लिया और ये कुछ इस तरह से हो गया है। अब गैस को ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है और एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। इसके अंदर चार प्याज लंबे कटे हुए और तीन टमाटर कटे हुए, जितना हो सके टमाटर लाल लेना। दोनों को आपको तेज आंच पर लगभग तीन से चार मिनट के लिए भूनना है। तो बस इस तरह से बीच बीच में चलाते जाए और इसे अच्छे से भून ले। देखो कुछ ऐसा हो गया है तो आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, इसी के साथ चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच कसूरी मेथी को हाथों से मसल कर डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए भूनेंगे। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। देखिए लगभग तीन से चार मिनट तक भून लिया है। तो अब इसके अंदर मैंने डाल दिया एक गिलास भरकर पानी। पानी डालने के बाद इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए और पकाना है। जैसे ही दो से तीन मिनट हो जाए तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो और पानी के साथ ही आपको एक मिक्सर जार के अंदर इसे डाल देना है। ये ग्रेवी बहुत ही आसान है। इसके अंदर आप आलू डाल दे, भिंडी डाल दे, टिंडी, टिंडे डाल दे, जो भी सब्जी डालेंगे ना वो सब्जी बेहतरीन बनेगी। अब इसे भी ढककर आपको पीस लेना है। अब ग्रेवी बनाना शुरू करते तो गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दे, एक बड़ा चम्मच तेल डाल दे। जैसे ही तेल हल्का गर्म हो जाए तो आधी चम्मच गरम मसाला डालकर जो हमने ये टमाटर वगैरह को पीस के रखा था सबसे पहले वो डाले और अच्छे से मिला ले एक बार। और जो हमने वो दही हरी मिर्ची को पीस के रखा था ना वो भी इसके अंदर डाल देना है। अच्छे से मिलाते जाना है और एक मिनट तक ऐसे ही भूनना है। उसके बाद अब आती है पानी डालने की बारी। तो आप इसके अंदर जो भी सब्जी डालते हैं वो आपको ज़्यादा रसे वाली चाहिए या कम, उस हिसाब से आप पानी डालना। तो मैंने ना इसके अंदर एक गिलास भरकर पानी डाल दिया है, थोड़े से धनिया के पत्ते, और बस इसमें उबाल आने तक पकाना है। जैसे ही इसमें उबाल आ जाए तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और इसे फिर से मिला लेंगे। और अब यहाँ पर आप कोई भी अपनी मनपसंद सब्जी डाल सकते हैं। आलू को काट कर डाल दे, टिंडे हैं, भिंडी है। मैंने ना आज यहाँ पर ले लिए थे कुंदरू, जिसे मैंने अच्छे से तेल में भून लिया था काट कर, और वो मैंने डाल दिए। बस कोई भी सब्जी डाल दो, अच्छे से भून लो और चार से पाँच मिनट तक उसे पका लो। ये बनकर तैयार है। कोई भी ऑल इन वन ग्रेवी है, इसमें कोई भी सब्जी डाल दो बढ़िया ही लगेगी वो सब्जी, ये मेरी गारंटी है। तो आप ट्राई करना और यहाँ तक आना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.